रुन्वल फॉरेस्स सुसाइटी की सेकेटरी संतो स्रिवास्तो और सुर्य देपुरिया प्रॉपर्टी डिलर से अनधुकूरत पैसे की डिमान कर रहे हैं जिसके विरोध में पवई रियल्टस वیलफर असेसेसिन की तरफ से सुसाइटी के खिलाफ बड़ा मोरचा निकाला गया पवेरियल्टस वेलफर असेशेशन के अध्यक्स अनिल यादों ने मीडिया से बाचीत में बताया कि सोसाइटी प्रॉपर्टी डिलर से जो पैसे की मांग कर रही है वो हमारे कानून के खिलाफ है अनिल यादों ने पुलिस परसासन से मांग की है कि इस मामले में सनलिप्त आरोपियों के खिलाफ हप्ता वसुली का केस दर्चकर आरोपियों पर कड़ी कारवाई होनी चाहिए हमको कोकन भवन से भी सपोर्ट चाहिए क्योंकि यह टोटली इनलीगल है तो मैं यह चाहता हूँ कि कोई भी चाहे वो प्रशासन हो कोकन भवन हो किसी के दबाव में आके कोई भी इनलॉजिकल इनलीगल चीज को पास नहीं करे सोसाइटी के फेवर में कि रजिस्ट्रार ने लिखके दिया है कि कोई भी सोसाइटी किसी भी वेंडर से कोई पैसा डिमांड नहीं कर सकती है यह लेटर आने के बाद भी यह लेटर इनको 6-7 तारीक को मिला उसके बाद भी यह ब्रोकर को काम करने से रोक रहे थे और जाने नहीं दे रहे थे जिसके विवरोध में हमने आज यह मोर्चा निकाला था उसके बाद हमने पुलिस बुलाई पुलिस प्रशाशन के लोग भी आये थे सोसाइटी के लोग बैटे थे वहाँ पे काफी बहस थी किया उन्होंने पुलिस वाले ने उनको बोला कि जब तक आपके पास कोई लिखित में किसी अथोराईज कंसन से नहीं आता है आप ब्रोकर को नहीं रुका सकते तो सोसाइटी ने ओचीज एक्सेप्ट किया है कि ठीक है हम रजिस्ट्रार से हमारा चल रहा है बात कर रहे है तब तक हम इनको काम करने देंगे ये आज फाइनल हुआ है लेकिन इसके आगे अगर हमारे विरोध में सोसाइटी रजिस्ट्रार या सोसाइटी कोई भी कदम उठाती है या कोई भी पैसे की डिमांड करेगी तो हम सारे ब्रोकर लोग भूखड़ताल पे ब तेंगे